हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इंटरनेशनल रिलेशन के सीरीज़ में। ये pt365 का वीडियो है और ये लेक्चर थर्ड है, ठीक है। इसके पहले ऑलरेडी दो लेक्चर आ चुके हैं और साथ के साथ एक इंट्रोडक्शन वीडियो भी था जिसमें मैंने आपको बताया था कि किस तरह से हम लोग इस पर्टिकुलर PDF को कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने जितना पार्ट कवर किया है यहाँ पे मैंने येलो से हाईलाइट किया हुआ है, आप देख सकते हैं। हम लोगों ने इंडिया चाइना देख लिया, इंडिया बांग्लादेश देख लिया, इंडिया नेपाल भी देख लिया और इंडिया श्रीलंका भी देख लिया। तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे India Maldives से। और एक बात मैं और बोलना चाहूँगा कि जो लोग वेट कर रहे हैं बाकी वीडियोज़ के लिए, जैसे मेक अ Magazine और इवेंट स्कीम्स के लिए, तो स्कीम्स का मैं आपको बता देता हूँ कि वो स्टार्टिंग में अब जैसे पहले हम लोग डालते थे सुबह के टाइम पे आपको वीडियो मिला करता था चार बजे और पाँच बजे के आसपास, तो उसी टाइम पे आपको मिला करेगा आपसे, कल आपको चार बजे के आसपास मिल जाएगा, ठीक है। और बाकी आपको दिन के टाइम पे आपको Magazine वाला वीडियो मिल जाएगा और रात के टाइम पे आपको आईआर वाला वीडियो मिल जाएगा, क्योंकि मेरे लिए ये सहूलियत हो रहा है, यही टाइमिंग बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो इसी को फॉलो करेंगे। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पिछले वीडियो में जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था उसको एक बार यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्या है। कंसिडर the following statements. पहला स्टेटमेंट है the Motihari Amlekhganj oil pipeline is the first international petroleum pipeline from India, first South Asian oil pipeline corridor and second oil pipeline in Nepal. तो यह जो पहला स्टेटमेंट है यह गलत है। कैसे? तो मैंने आपको बताया था कि यह जो पाइपलाइन आप देख रहे हैं मोतिहारी अमलेखगंज पाइपलाइन, यह हर एक चीज़ में फर्स्ट है, ठीक है। यह मैंने आपको डिस्कशन के टाइम पे ही बताया था। तो यह पहला ट्रांस नेशनल पेट्रोलियम पाइपलाइन है इंडिया से। दूसरा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि first South Asian oil pipeline corridor है और फर्स्ट ऑयल पाइपलाइन है नेपाल में भी, ठीक है। तो यहाँ पे इस कारण से यह स्टेटमेंट गलत हो रहा था, तो यहाँ पे फर्स्ट होगा, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। दूसरा स्टेटमेंट है India Nepal recently inaugurated third integrated check post at Jogbani Bihar Biratnagar Nepal. तो ये थर्ड नहीं था, ये सेकंड था। और पहला कौन सा था? पहला आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट गलत हैं और हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन से स्टेटमेंट्स जो है वो इनकरेक्ट हैं, ठीक है। तो इनकरेक्ट चूंकि पूछा हुआ है तो इस हिसाब से बोथ वन एंड टू होगा। अब यहाँ पे आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है कि स्टेटमेंट इनकरेक्ट है या करेक्ट है ये पूछा जा रहा है। अगर यहाँ पे करेक्ट पूछा जाता तो हमारा नोटा हो जाता, ठीक है, नन ऑफ the above. और अगर यहाँ पे चूंकि यहाँ पे इनकरेक्ट पूछा गया है तो इस हिसाब से सी ऑप्शन हो जाएगा, that is both one and two. और जिन लोगों ने कमेंट सेक्शन में both one and two answer दिया है उनका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग India Maldives relation से सबसे पहले स्टार्ट करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, पहले कॉन्टेक्स्ट हमें पता होना चाहिए न्यूज़ का। तो उसको स्टार्ट करने के पहले मैं आपको थोड़े बहुत बैकग्राउंड डिटेल्स यहाँ पे दे देता हूँ। हम लोग जानते हैं कि इंडिया और मालदीव्स का जो रिलेशनशिप है वो अभी जाके थोड़ा बहुत सुधार आया है। इसके पहले जब वहाँ पे आ, आ, मतलब अभी प्रेजेंटली हम लोग जानते हैं कि सोली है वहाँ के प्रेसिडेंट, तो उस केस में क्या हुआ कि ऑब्वियसली हमारा जो रिलेशनशिप है वो थोड़ा ज़्यादा सुधार है, क्योंकि ये थोड़े लीनियंट टाइप के आ, मतलब वहाँ के लीडर हैं।
और प्रेसिडेंट इब्राहिम सोली के पहले हम लोग जानते हैं कि वहाँ के जो प्रेसिडेंट थे यमीन, तो उनके पीरियड में आप जानते हैं कि ऑब्वियसली इंडिया के साथ रिलेशनशिप जो है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई थी। अब उनका अगर देखेंगे तो उनका क्लोजनेस जो है वो चाइना के साथ काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगा था। इसके अलावा पाकिस्तान के साथ भी उनकी क्लोजनेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगी थी। फिर वहाँ पे जब इलेक्शंस हुए और इलेक्शंस में फिर यमीन को हरा दिया गया जो वहाँ के प्रेसिडेंट थे, उसके बाद आए इब्राहिम सोली और तब जाके हमारा जो इंडिया और मालदीव्स का रिलेशनशिप है ये थोड़ा बेटर होने लगा, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि फिर पीएम मोदी जब यहाँ पे वापस से सेलेक्ट हुए थे, इलेक्ट हो गए थे, वहाँ पे वापस से जीता था, जीती थी उनकी पार्टी, तो यहाँ पे उसके बाद वो कहाँ गए, तो सबसे पहले मालदीव्स ही गए थे, ठीक है, विजिट पे। तो ये ये एक पॉइंट आप इसको थोड़ा बहुत बैकग्राउंड ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं कि आखिर इस पर्टिकुलर जो PDF है इसमें हमारे लिए India Maldives से रिलेटेड क्या पढ़ना है। तो यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट में आप देख सकते हैं कि India Maldives इन्होंने क्या किया, इन्होंने पांच एमओयूज को साइन किया है। किसके लिए, तो यहाँ पे अद्दू टूरिज्म जो, जोन जो है यहाँ बनाने की बात कही गई है, और कहाँ पर, तो ये फाइव आइलैंड्स है अद्दू अटोल के पास, ठीक है। तो ये हो गया आपका बेसिक कॉन्टेक्स्ट। अब मैं आपको पहले मैप दिखा देता हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए कि मालदीव्स कहाँ पर है, India Maldives का रिलेशनशिप कैसा है, और साथ के साथ आपको अद्दू अटोल भी पता चलना चाहिए कि आखिर कहाँ पर लाई करता है। तो ये रहा मैप हमारे पास, और ये आप जो नीचे वाला पोर्शन देख रहे हैं ग्रीन कलर में, यही हो गया इंडिया का पार्ट, जिसका हम लोग एक तरह से सदर्न ट्रिप देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ये रहा लक्षद्वीप, और यहाँ पे इसके नीचे में आप जैसे ही जाएंगे साउथ में, तो साउथ में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो देख रहे हैं बहुत सारे आइलैंड्स का समूह है, यही आइलैंड्स का समूह जो है आपको इसको ही हम लोग मालदीव्स बोलते हैं, ठीक है। और इसकी राजधानी हम लोग देख सकते हैं माले है, यहाँ पे इन्होंने डिनोट भी किया हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया आपका बेसिक लोकेशन कि आखिर कहाँ पे लाई कर रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह का वर्ल्ड मैप में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सबसे पहले यह रहा ग्रीन कलर का इंडिया, और इसके नीचे बिल्कुल छोटा सा पॉइंट यहाँ पे टिप में ये लाई करता है, ठीक है। तो ये आपको मेरे ख्याल से आइडिया लग गया होगा। अब यहाँ पे कुछ एक चीज़ें जो ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप मैप देख ही रहे हैं तो यहाँ पे आप इसको थोड़ा ध्यान में रख लीजिए, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे करदिया चैनल कहाँ पे लाई कर रहा है, तो करदिया चैनल आप देख सकते हैं, मतलब ऑब्वियसली मालदीव्स में यहाँ पे लाई कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे कौन से मतलब आइलैंड्स को अलग अलग कर रहा है ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि उतने डिटेल में UPSC पूछेगी भी नहीं। पर हाँ, आपको यहाँ पे ध्यान में रखना चाहिए कि करदिया चैनल कहाँ पे है, ठीक है, वाईमांदू चैनल कहाँ पे है और इक्वेटोरियल चैनल कहाँ पे है। तो ये मालदीव्स में ही लाई करता है, तो इसको आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। और इसके अलावा अगर पूछा जाए कि ये कौन से ओशन में लाई करता है, तो आपको ध्यान में रखना है कि ये इंडियन ओशन में लाई करता है। तो ये बेसिक छोटी छोटी जब भी मैप आप देखें तो थोड़ा बहुत अगर आपको आसपास में आप जैसे ही इधर उधर मतलब देखोगे, छानो छान मारोगे, तो आपको खुद ब खुद आइडिया लग जाएगा कि ये छोटी छोटी चीज़ें भी ध्यान में रखी जा सकती हैं। और चूंकि इमेज के फॉर्म में है तो आपको ज़्यादा ध्यान रखने में ज़्यादा परेशानी भी नहीं होगी, ठीक है। तो ये रहा आपका एक इमेज, आपको पता चल गया कि इंडिया से किस डायरेक्शन में मालदीव जो है वो लाई करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब मैं आपको मालदीव्स का मैप दिखाता हूँ, ठीक है। अब मालदीव्स का मैप आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। अब सबसे पहली चीज़ आप यहाँ पे एक दो चीज़ें तो ध्यान में रखो, अदू आइलैंड का, अदू अटोल कहाँ पे है, तो अदू अटोल आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसी से रिलेटेड जो है पांच एमओयूज साइन हुए हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना है। और ये आप देख सकते हो सबसे सदर्न मोस्ट है, मतलब एक तरह से सदर्न पॉइंट पे एक तरह से आ जाता है ये, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये एक पॉइंट आ गया। माले यहाँ पे देख रहे हैं बीच में लाई करता है, और इसका ही एक्सपैंडेड वर्जन यहाँ पे इन्होंने बड़ा सा बना के दिखाया है, नॉर्थ माले और साउथ माले, ठीक है। और यहाँ पे नॉर्थ माले में ही आपका एयरपोर्ट भी लाई करता है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया। आगे बढ़ते हैं।
तो ये जो आप अदू अटोल देख रहे हो ना, इसी अदू अटोल के आसपास में यहाँ पे अदू टूरिज्म जोन बनाने की बात कही गई है। तो ये आप इसको बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। अब इस पर्टिकुलर न्यूज़ से एक्स्ट्रा जो एक हमारे पास न्यूज़ है उसको थोड़ा डिटेल में यहाँ पे देख लेते हैं। तो ये पांच एमओयूज तो हो ही गए साइन। इसके अलावा यहाँ पे बताया गया है कि एक छठा एमओयू भी साइन हुआ है जिसमें हम लोग यहाँ पे एक तरह का बॉटल्ड वाटर प्लांट जो है वो यहाँ पे बनाने की कोशिश करेंगे। कहाँ पर? तो यहाँ पे देख रहे हैं होराफुशी में, ठीक है। तो होराफुशी भी एक जगह है जो कि मालदीव्स में है, वहाँ पे बॉटल्ड वाटर प्लांट बनाने की बात कही गई है। और होराफुशी क्या है? तो यह एक तरह का इनहेबिटेड आइलैंड है जो कि नॉर्दर्न मोस्ट अटॉल में लाई करता है। नॉर्दर्न मोस्ट अटॉल कौन सा? तो हा अलिफ अटॉल जो कि मालदीव्स में है, ठीक है। तो नॉर्दर्न मोस्ट अटॉल आपको ध्यान में रखना है कौन सा है, तो हा अलिफ अटॉल। इसको एक बार देख लेते हैं मैप पे। तो ये मुझे थोड़ा बेटर मैप मिला है जहाँ पे आप इजीली आप पॉइंट आउट देख सकते हैं। अदू अटोल हम लोगों ने देख लिया जहाँ पे अदू टूरिज्म जोन बनाने की बात कही गई है। और इसके अलावा एक यहाँ पे water bottle bottle water plant भी बनाने की बात कही गई है। तो यहाँ पे आप कहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हा अलिफ अटोल, ठीक है, हा अलिफू अटोल में। तो ये एक देख सकते हैं, ये नॉर्दर्न मोस्ट हो गया, ठीक है। तो इंडिया यहाँ पे क्या क्या कोऑपरेट करने की कोशिश कर रहा है, एक नॉर्दर्न मोस्ट हो गया अटोल जो कि ये वाला है, और इसके अलावा हम देख सकते हैं अदू अटोल। तो नॉर्दर्न और साउदर्न मोस्ट दोनों जगह पे किया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे जो छः एमओयू साइन किए गए हैं इसका देखिए बेनिफिट क्या है। तो ये छः प्रोजेक्ट हो गए एक तरह से। तो सारे जो छः प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पे इसके बारे में बताया जा रहा है कि they are grant projects जो कि फॉल करते हैं इंडिया के high impact community development scheme के अंदर में। तो ये एक पर्टिकुलर स्कीम है जिसको ध्यान में आपको रखना है। ये पहली चीज़ आपको क्या ध्यान में रखना है, तो यहाँ पे पहली चीज़ आप देख सकते हैं कि यह जो स्कीम है यहाँ पे हम लोग इंडिया और मालदीव्स में यूज़ कर रहे हैं और छः प्रोजेक्ट्स जो है उसके लिए और वहाँ के जो प्रोजेक्ट्स हम लोग बनाने की कोशिश करें उसके लिए, ठीक है, high impact community development scheme. और इससे रिलेटेड और भी जो डिटेल्स है उसको आगे हम लोग एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि high impact community development scheme जो है इसको कॉन्स्टिट्यूट यहाँ पे मतलब देख सकते हैं कॉन्स्टिट्यूट किस, किस लिए किया है। तो यह एक तरह का important dimension of development partnership बनाता है इंडिया और मालदीव्स के बीच में, ठीक है। तो इसीलिए इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया है। अब आगे यहाँ पे एक और चीज़ देख सकते हैं कि इसके अंदर जो भी प्रोजेक्ट्स होंगे वह इस तरह से मतलब डेवलपमेंट किया जाएगा उन प्रोजेक्ट्स का जिससे वो जो भी कम्युनिटीज आइलैंड पर रह रहे होंगे उनके डिमांड्स को एक तरह से सेटिस्फाई करे, ठीक है। तो यहाँ पे उसी चीज़ को यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि they will be driven by needs of communities on the island, मतलब वहाँ के लोगों को ध्यान में रख के जो भी प्रोजेक्ट्स है उसको बनाया जा रहा है। अब जैसे फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं यहाँ पे कि बॉटल्ड वाटर प्लांट का अगर बनाया जा रहा है तो ऑब्वियसली वहाँ के कम्युनिटीज जो हो रहे होंगे आसपास में रह रहे होंगे उनको ही ध्यान में रख के इस पर्टिकुलर बॉटल वाटर प्लांट को एक तरह से स्टैब्लिश करने की बात कही गई है। और ये याद रखिएगा कि होराफिशु क्या है, तो एक इनहेबिटेड आइलैंड है, ठीक है। तो ये बिल्कुल ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। तो आगे इन्होंने फिर डिटेल बताया है अदू अटोल के बारे में। तो अदू अटोल का हम लोगों ने देख लिया कि यहाँ पे एक तरह से हम लोग यहाँ पे भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट बन, को बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं अदू अटोल में बताया गया कि इसको सीनू अटोल भी कहा जाता था पहले, और यह साउदर्न मोस्ट अटोल है मालदीव्स का, ठीक है। तो इन जो हम लोग देख रहे हैं इंडिया और मालदीव्स का कोऑपरेशन है वो कोऑपरेशन नॉर्दर्न मोस्ट में भी एक तरह से कर रहे हैं, अटोल में काम कर रहे हैं हम लोग, और सदर्न मोस्ट अटोल में भी काम कर रहे हैं। इसको आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे यहाँ पे इन्होंने अटोल के बारे में बताया कि आप बहुत सारे बार बहुत बारी सुन लिया आपने अटोल है, अटोल है, ये अटोल है, वो अटोल है, तो आखिर अटोल होता क्या है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अटोल क्या है, तो यह एक तरह का रिंग शेप्ड कोरल रीफ होता है। यहाँ पे देख सकते हैं जिसमें होता क्या है कि यह surrounded by a body of water called lagoon, ठीक है। तो इसका मैं आपको इमेज दिखाता हूँ ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ आए।
तो ये देखिए अटॉल इस टाइप का होता है, ठीक है, ये रिंग शेप्ड शेप्ड भी हो सकता है और कोरल रीफ के फॉर्म में होता है या आइलैंड के फॉर्म में होता है या फिर सीरीज ऑफ आइलैंड्स भी हो सकता है। और इसमें आप देख सकते हैं atoll surrounds a body of water called a lagoon, ठीक है। तो जैसे आप ये बीच वाला पार्ट देख रहे हैं ना, इसी को लगून बोलते हैं, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। और इसके आजू बाजू यहाँ पे आप देख रहे हैं जो कोरल रीफ फॉर्म में या आइलैंड के फॉर्म में होता है, इसी को हम लोग अटॉल बोलते हैं। अब ये बेस्ट एग्जाम्पल है, बहुत ही सुंदर सा आप देख रहे हैं यहाँ इमेज, आपको आइडिया लग गया होगा। अब यहाँ पे थोड़े बहुत एक्स्ट्रा डिटेल्स यही दिया हुआ है कि कभी कभी क्या होता है कि अटॉल और लगून जो है वो किसी एक सेंट्रल आइलैंड को प्रोटेक्ट करने का भी काम करते हैं, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप ध्यान में रख सकते हैं। इसके अलावा अटॉल जो है वो इसका डेवलपमेंट क्यों होता है ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप देख सकते हैं कि अटॉल जो है वो डेवलप होते हैं अंडर वाटर वोल्केनोज या फिर कॉल जिसको कह सकते हैं सी माउंट्स, ठीक है। तो इसी कारण से अटॉल जो है इसका डेवलपमेंट होता है। तो आप इस यह जो छोटी छोटी चीज़ें हैं, तो आप एक तरह से आपका ये ज्योग्राफी का कॉन्सेप्ट हो गया, पर इसको हम लोगों ने यहाँ पे I R में डिस्कस कर लिया है। तो अटॉल के बारे में मेरे ख्याल से आपको जानकारी हो गई होगी। आगे बढ़ते हैं। अब चूंकि अदू अटॉल को डेवलप किया जा रहा है एज टूरिज्म जोन, तो आपको थोड़ा बहुत देखने का भी ज़रूरत है, आइडिया होना चाहिए कि आखिर ये दिखता कैसा है, ठीक है। बहुत सारे लोग जा नहीं पाएंगे ऑब्वियसली, पता नहीं मैं भी जा पाऊंगा या नहीं जा पाऊंगा, पर ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ इमेजेस, आप सबसे पहली चीज़ यहाँ पे देखिए किस तरह से रिजॉर्ट्स वगैरह बनाए जाते हैं अटॉल के आसपास में, और यहाँ पे पानी पे ही रिजॉर्ट्स बनाए जाते हैं। फिर यहाँ पे लोग टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से जाते हैं और घूमते फिरते हैं। और इसके अलावा आप यहाँ पे इमेज देख सकते हैं अटॉल कैसा होता है। तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि यहाँ पे अटॉल किस फॉर्म में होता है, कि कोरल रीफ के फॉर्म में होता है, जो कि एक तरह से सी माउंट के कारण बना होता है, अंडर वाटर वोल्केनोज के कारण। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वाटर बॉडी जो कि लगून बोलते हैं उसको सराउंड करता है। तो आप देख सकते हैं अदू अटॉल इस तरह का है, ऐसे ये इस टाइप का डिजाइन बना हुआ है, आइलेट्स टाइप यहाँ पे बने जो रिंग के फॉर्म में बने हुए हैं और बीच में वाटर है, ठीक है। तो ये लगून हो गया और इसी को सीनू सीनू अटॉल भी बोलते हैं, तो इसको भी आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। तो अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं there are small lakes, wetlands and marshy taro fields. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अदू अटोल के बारे में बताया जा रहा है कि यहाँ पे क्या क्या पाया जाता है। तो यहाँ पे स्मॉल लेक्स भी पाए जाते हैं, वेटलैंड्स और मार्शी टारो फील्ड्स भी पाया जाता है। तो मार्शी टारो फील्ड्स आखिर है क्या? तो यह एक तरह का ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल प्लांट होता है जो कि प्राइमरली यहाँ पे ग्रो किया जाता है फॉर इट्स एडिबल कॉर्न्स। तो यहाँ पे एडिबल कॉर्न्स के लिए इसको एक तरह से ग्रो किया, ग्रो किया जाता है। अब यहाँ पे एडिबल कॉर्न्स क्या होता है, तो एक रूट वेजिटेबल एक तरह से होता है ये, और ये यूनिक है अडोल अटोल का, ठीक है, अडू अटोल का। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसको ध्यान में रख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे पॉइंट एक ही चीज़ ये भी बताई गई है कि अर्लीस्ट नोन सेटलमेंट्स जो रिकॉर्ड किया गया है इन्हीं अटोल्स में रिकॉर्ड किया गया है इस कंट्री में, ठीक है, इन दी कंट्री। कौन सी कंट्री? तो मालदीव्स, ठीक है। तो इसको अब ध्यान में रखना है। तो ये हमारा इस पर्टिकुलर न्यूज़ से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन हो गए। अब यहाँ पे कुछ एड ऑन पॉइंट्स दिए हैं तो उसको भी एक बार देख लेते हैं। तो एड ऑन पॉइंट्स में हमारे पास देख सकते हैं यहाँ पे कि इंडिया का डेवलपमेंट पार्टनरशिप असिस्टेंट प्रोग्राम्स कौन से कौन से हैं। तो यहाँ पे इन्होंने दो प्रोग्राम्स को डिस्कस किया है, तो उसको एक बार देख लेते हैं। तो India UN development partnership fund, ठीक है, तो यहाँ पे इसको एक बार देख लेते हैं कि यह क्या है। तो ये U N D P F इसको भी बोल सकते हैं। तो यह जो एक तरह का मतलब पार्टनरशिप फंड है, यह it is a dedicated facility जिसमें होता क्या है कि United Nation Fund for South South Cooperation को एस्टैब्लिश किया गया था इन 2017, ठीक है। तो ये इसको यहाँ पे ये पॉइंट आप देख सकते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गया।
कहने का मतलब यही है कि इंडिया और India United Development Partnership Fund जो है इसका मतलब डेवलपमेंट जो है यह कब किया गया, 2017 में किया गया, और ये किसके अंदर में आता है, तो United Nation Fund for South South Cooperation, ठीक है। तो इसको याद में ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा ये इसका काम क्या है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यह southern owned and led demand driven जो भी ट्रांसफॉर्मेशनल सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स है अक्रॉस द डेवलपिंग वर्ल्ड, इसके ऊपर फोकस करता है और काम करने का एक तरह से इसके ऊपर फोकस रहता है और काम भी करते हैं इसके ऊपर में। तो ये आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। तो जो भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हो गए वहाँ पे आप देख सकते हैं ये कौन से एरियाज में डेवलपमेंट, डेवलपमेंट करना चाहते हैं। तो जो भी लीस्ट डेवलपमेंट, डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो, और इसके अलावा कोई अगर स्मॉल आइलैंड डेवलपिंग स्टेट्स है वो। तो यहाँ पे आप प्रेजेंट सिनेरियो में देख सकते हैं मालदीव्स क्या है, तो मालदीव्स एक छोटा स्मॉल आइलैंड, अ, डेवलपिंग स्टेट है, एक तरह से बोल सकते हैं, या डेवलपिंग कंट्री है। तो इस केस में क्या है कि यहाँ पे, अ, India UN development partnership fund जो है इसका इस्तेमाल ऑब्वियसली किया जा सकता है, ठीक है। तो आपको मेरे ख्याल से ये ध्यान में हो गया होगा। बेसिक बेसिक जो पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने हैं वो 2017 में स्टैब्लिश हुआ था, यह किसके अंडर काम करता है, तो UN fund for South South cooperation. इसके अलावा यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इस, अ, यहाँ पे इसका जो, अ, अ, मेन फोकस होने वाला है वो है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को सपोर्ट करेगा in the developing world, specially in जो लीस्ट डेवलप कंट्रीज होते हैं। इसके अलावा कोई अगर स्मॉल आइलैंड, अ, डेवलपिंग स्टेट्स हो गए तो उनके लिए भी। तो ये आप मेरे ख्याल से आपका रिवीजन भी हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा हम देख सकते हैं यहाँ पे एक इंडिया का डेवलपमेंट पार्टनरशिप प्रोग्राम है, वो है India technical and economic cooperation, ठीक है, जिसको हम लोग I T E C भी बोलते हैं। अब इसका इंस्टीट्यूशन आप देख सकते हैं 1964 में हुआ है और इसको आप इसका जो इंस्टीट्यूशन है इसलिए किया जिससे बायलैटरल प्रोग्राम ऑफ असिस्टेंस जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया चला पाए। तो ये यहाँ पे देख सकते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया। आगे बढ़ सकते हैं यहाँ पे तो देखते हैं कि D P A, D P A two division of development partnership administration, जिसको हम देख सकते हैं डी पी ए है, डी पी ए भी बोल सकते हो आप इसको। तो यह मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के अंदर आता है और यह एक तरह से नोडल डिवीजन है जिसका काम क्या होगा, तो यह ऑल कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स को हैंडल करने का काम करता है, ठीक है। तो डेवलपमेंट पार्टनरशिप एडमिनिस्ट्रेशन जो है इसी के अंदर में आता है, आप ध्यान में रख सकते हैं किसके अंदर में, तो India technical and economic cooperation के अंदर में आता है। और यह किसके, अब किसका पार्ट है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स का पार्ट है, ठीक है, और नोडल डिवीजन की तरह काम करता है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। अब इस प्रोग्राम के पाँच कंपोनेंट हैं जिसको आप एक तरह से ध्यान में रख सकते हैं। तो पहला कंपोनेंट क्या है, तो training in India of I I T E C nominees. तो जो भी कंट्रीज इस पर्टिकुलर I T E C में नॉमिनीज हो जाते हैं या कोई कंट्री है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मालदीव्स है या फिर, अ, कोई और भी छोटी छोटी कंट्री है, मॉरिशस हो गया, ये सारी कंट्रीज हो गए, तो अगर वो नॉमिनीज होते हैं तो उस केस में उनको ट्रेनिंग जो है वो इंडिया में प्रोवाइड की जाएगी। तो पहला कॉम्पोनेंट ये हो गया। दूसरा कंपोनेंट है project and feasibility studies and consultancy services for a country's particular needs of needs और प्रोजेक्ट। तो अगर हम जानते हैं कि कोई भी कंट्री है जो छोटी कंट्री है, उस केस में अगर उनका कोई नीड या प्रोजेक्ट होता है तो उससे रिलेटेड जो भी फिजिबिलिटी स्टडीज़ हो या कंसल्टेंसी स्टडीज़ हो तो उसको वो, अ, मतलब इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के अंदर में इंडिया में कंडक्ट कर सकते हैं। तो ये भी आ गया, सेकेंड पॉइंट हो गया। थर्ड पॉइंट आप यहाँ पे देख सकते हैं।
तो सेकेंड पॉइंट में बेसिकली दो पॉइंट आ गए, तो वो ती, तीन पॉइंट अभी तक हो गए। अब चौथा पॉइंट एक तरह से देख लेते हैं। तो चौथा पॉइंट में यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है कि deputation of Indian experts in whatever needed capacity abroad. तो यहाँ पे बहुत सारे इंडियन एक्सपर्ट्स भी होंगे जो कि इंडिया से बाहर चले जाते हैं, जैसे मालदीव्स में अगर उनको असिस्टेंस की ज़रूरत पड़ती है तो उस केस में वो वहाँ जाके डेपुटेशन पर जाते हैं और वहाँ पर उनकी मदद करते हैं उस पर्टिकुलर कंट्री की। तो ये भी I T E C के अंदर में आ जाता है। इसके अलावा आप आगे देख सकते हैं यहाँ पे कि एड फॉर डिजास्टर रिलीफ, तो अगर कोई भी कंट्री में अगर डिजास्टर आता है तो उस केस में एड भी इसी मतलब प्रोग्राम के अंदर अंतर्गत दिया जाता है। तो I hope आपको जो दोनों पार्टनरशिप प्रोग्राम है वो एक तरह से आपका कवर हो गया होगा। मुझे पता है कि थोड़ा बोरिंग है, पर ऑब्वियसली इसको पढ़ना भी ज़रूरी है, थोड़ा थोड़ी जानकारी आपको होने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर in case India Maldives relationship आ जाता है तो उस केस में आप एटलीस्ट इन दोनों पार्टनरशिप प्रोग्राम को अगर मेंशन करेंगे तो ऑब्वियसली आपका जो मेन्स का आंसर है वो बेटर लगेगा भी और आपको मार्क्स भी ज़्यादा फैच हो जाएंगे। तो यहाँ तक हम अगर देखें तो इंडिया और मालदीव्स का रिलेशनशिप हमारा कवर हो गया। अब हम लोग इसके बाद India Myanmar रिलेशनशिप को देखते हैं। इसके बाद जो हम लोग टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं वो है India Myanmar. तो India Myanmar का टॉपिक हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं, तो सबसे पहली चीज़ कॉन्टेक्स्ट हम लोग को देखना पड़ेगा। तो कॉन्टेक्स्ट में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रेसिडेंट ऑफ म्यांमार जो थे उन्होंने विजिट किया इंडिया को रिसेंटली। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इमेज मैंने आपको दिखा दिया। यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और इसके अलावा हमारे जो प्रेसिडेंट हैं रामनाथ कोविंद जी, इन लोग मिल, इन्होंने मिला था यहाँ पे म्यांमार के प्रेसिडेंट जिनका नाम है विन मिंट को, और इनकी इनकी फर्स्ट लेडी भी इनके साथ में थी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा इमेज। तो यही विजिट जो आई थी इस कारण से ही हम लोगों को India Myanmar रिलेशनशिप जो है वो पढ़ना पड़ रहा है। तो चूंकि ये हाई प्रोफाइल विजिट थी तो इससे रिलेटेड जो भी टेक अवेज हो जाते हैं ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहला जो टेक अवे है इस पर्टिकुलर विजिट का वो ये है कि opening up of coordinated bus service between Imphal and Mandalay. तो इम्फाल और मंडले के बीच में एक मतलब कोऑर्डिनेटेड बस सर्विस को स्टार्ट करने की बात कही गई इस, इस पर्टिकुलर विजिट के दौरान। इसके अलावा यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं इंटीग्रेटेड चेक पॉइंट जो कि तमु म्यांमार में बनाने की बात कही गई है विथ इंडियाज असिस्टेंस, और ये कहाँ पे होगा तो ये बॉर्डर करेगा मणिपुर में, ठीक है। तो आपको यह पॉइंट बताने के पहले मतलब और आगे बढ़ने के पहले मैं आपको एक बार मैप दिखा देता हूँ। तो चूंकि म्यांमार जो है वो इंडिया का एक नेबर है तो आपको इसके बारे में थोड़ा बहुत थोड़ी बहुत आइडिया होनी चाहिए कि आखिर ये बॉर्डर कौन से कौन से स्टेट्स को करता है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ अगर आप देख सकते हैं तो यहाँ पे एक सेकंड में पॉइंट आउट कर देता हूँ। तो यह कौन से कौन से स्टेट्स के साथ बॉर्डर करता है ये आपको बिल्कुल ध्यान में रखना पड़ेगा। तो पहले इस इमेज को देख लेते हैं, इस इमेज से अंडरस्टैंडिंग के बाद थोड़ी बहुत अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी तो फिर हम लोग एक और इमेज को देखेंगे जिससे आपकी पूरी क्लैरिटी बन जाएगी, ठीक है। तो ये रहा म्यांमार और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि ये वाला जो पार्ट है this is Mizoram, या याद रखिएगा ये वाला पार्ट इन्होंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया, पर ये वाला पार्ट जो है आपका ये मिजोरम हो जाता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे मणिपुर लाई कर रहा है, ठीक है। फिर यहाँ पे नागालैंड आ गया और यहाँ ऊपर के साइड में हम लोग देख रहे हैं अरुणाचल प्रदेश आ गया। तो चार स्टेट्स के साथ में हम देख सकते हैं म्यांमार जो है वो बॉर्डर बना रहा है इंडिया के, इंडिया के चार स्टेट्स, ठीक है। त्रिपुरा के साथ कोई भी यहाँ पे, यहाँ पे कोई वो लाई नहीं करता, कोई भी यहाँ पे बॉर्डर लाई नहीं करता है।
इसके अलावा एक दो पॉइंट और भी चीज़ें जो आप देख सकते हैं, यहाँ इस पॉइंट पे आप देख सकते हैं, इस पॉइंट पे क्या है, इस पॉइंट पे हमारा एक ट्राई जंक्शन बन रहा है इंडिया, बांग्लादेश और म्यांमार के साथ। तो एक ट्राई जंक्शन यहाँ पे बन गया और दूसरा ट्राई जंक्शन आप देख रहे हैं इस पॉइंट पे बन रहा है, ठीक है। एक तो ये वाला बने आपको बता दिया, ठीक है। इसके अलावा दूसरा ट्राई जंक्शन आप देख रहे हैं यहाँ पे बन रहा है, जो कि आप देख सकते हैं इंडिया, म्यांमार और चाइना के साथ में बन रहा है। तो ये ट्राई जंक्शन आपको ध्यान में रखना है। और इसके अलावा आप दो तीन ट्राई जंक्शन और भी ध्यान में रख सकते हो। तो एक पॉइंट आप यहाँ पे इसको रख सकते हो ध्यान में, जो इंडिया, बर्मा और बांग्ला, इंडिया, इंडिया, भूटान और इसके अलावा हम लोग चाइना के साथ देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे ही एक, एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी लाई करती है। तो जिन लोगों ने न्यूज़ एनालिसिस और एडिटोरियल एनालिसिस देखा है, प्लीज़ आप मुझे बताइए कि यहाँ पे कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अभी हाल फिलहाल में न्यूज़ में आई थी जिसको हम लोगों ने डिस्कस भी किया हुआ है, तो आप बताइए मुझे। अब आगे यहाँ पे बढ़ते हैं, तो इसमें मेरे ख्याल से आपको सारा डिस्कशन हो गया। अब मैंने आपको सारी डिटेल्स जो छोटी मोटी थी बता दी है। तो अब एक और मैप को देख लेते हैं। तो ये वाला मैप थोड़ा ज़्यादा क्लैरिटी आपको देगा, समझने में आपको ज़्यादा परेशानी भी नहीं आएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन से कौन से स्टेट्स के साथ यहाँ पे बॉर्डर बन रहा है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे मिजोरम आ गया, ठीक है, ये रहा मणिपुर, ये रहा आपका नागालैंड और इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश। तो ये चारों आपको स्टेट्स जो हैं दिख गए। अब यहाँ पे जो हम लोगों ने अभी देख लिया कि विजिट का क्या क्या इफेक्ट आया था, तो सबसे पहली चीज़ हम लोगों ने देखा था कि बस सर्विस को स्टार्ट करने की बात कही गई थी। तो बस सर्विस कहाँ से कहाँ से, तो ये देख रहे हैं, ये रहा इम्फाल, ठीक है, तो यहाँ से लेके ये मंडले तक ये रहा। तो ये वाली बस सर्विस के बारे में यहाँ पे इन्होंने पहली चीज़ बोली गई है, तो ये हम लोगों ने देख लिया। उसके अलावा हम लोगों ने देखा था कि यहाँ पे इंटीग्रेटेड चेक पॉइंट भी बनाने की बात कही गई है तमू के आसपास, ठीक है। तो ये वाला, ये हम लोगों ने कल भी डिस्कस किया था, ठीक है, ये हम लोगों ने कल भी देखा था जब हम लोगों ने इंटीग्रेटेड चेक पॉइंट के बारे में डिस्कस किया था, तो उसी पे मैंने आपको मैप पे बताया था। तो ये तमू वाला जो एरिया है यहाँ पे ही इन्होंने बोला कि यहाँ पे इंटीग्रेटेड चेक पॉइंट जो है वो बनाएंगे इंडिया के असिस्टेंस से। तो मेरे ख्याल से आपको ये सारी चीज़ें, दोनों पॉइंट आपको मैंने मैप पे दिखा दिया है। अब एक एक्स्ट्रा न्यू एक्स्ट्रा जो इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे ध्यान में रख सकते हो वो यह है कि पंगसाऊ पास कहाँ पे है, ठीक है। पंगसाऊ पास कौन से कौन से कंट्रीज़ के बीच में है ये आप ध्यान में रख सकते हैं। तो पंगसाऊ पास यहाँ पे आप देख सकते हैं अरुणाचल प्रदेश और यहाँ पे म्यांमार के बीच में आ गया, मतलब इंडिया और म्यांमार के बीच में है और अरुणाचल प्रदेश के पास में है। तो आप पंगसाऊ पास को बिल्कुल ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है। तो वापस से अब अपने PDF पे आते हैं। तो PDF में आप यहाँ पे हम लोगों ने यहाँ तक डिस्कस कर लिया था इंटीग्रेटेड चेक पॉइंट तक, जो कि तमू म्यांमार में रहेगा और बॉर्डर करेगा मणिपुर को। तो ये मैंने आपको मैप पे दिखा दिया। अब इसके आगे जो चीज़ें हैं उसको एक बार देख लेते हैं। तो India will offer medical radiation equipment Bhabhatron two, अब ये देने वाले हैं हम लोग को म्यांमार को, म्यांमार देने वाले, म्यांमार को देने वाले हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा। अब भाभाट्रॉन टू का काम क्या है, तो यह एक तरह से इस्तेमाल किया जाता है इसको कैंसर के, कैंसर पेशेंट्स के ट्रीटमेंट में, तो इसको ध्यान में रख सकते हैं आप। आगे यहाँ पे बताया गया है कि इससे क्या होगा कि हेल्थ सेक्टर में जो दोनों कंट्रीज़ के बीच में कोऑपरेशन है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंथन हो जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे बढ़ सकते हैं। आगे बढ़ने के बाद यहाँ देख सकते हैं कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट कोऑपरेशन भी एक तरह से यहाँ पे करने की बात कही गई है। किस फील्ड में, तो यहाँ पे पेट्रोलियम के फील्ड में। और यहाँ पे पेट्रोलियम के फील्ड में क्या क्या रहेगा, तो रिफाइनिंग, रिफाइनरी रहेगा, stock piling, blending and retail. तो ये सारी चीज़ें आ गई। आगे यहाँ पे बढ़े हैं तो यहाँ पे क्विक इंपैक्ट प्रोजेक्ट स्कीम के बारे में भी बताया गया है कि एक तरह से इंडिया जो है वो इसको एक्सटेंड करने वाला है म्यांमार के पास, म्यांमार के तरफ। तो यहाँ पे आखिर क्विक इंपैक्ट प्रोजेक्ट आखिर होता क्या है, तो क्विक इंपैक्ट प्रोजेक्ट्स में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे अपग्रेडेशन ऑफ फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर्स एक तरह से होता है, जो कि फॉर एग्जांपल जैसे रोड्स हो गए, लोकल कम्युनिटी सेंटर्स हो गए, ये सारी चीज़ें। अब ये जो क्विक इंपैक्ट प्रोजेक्ट्स होते हैं ये शॉर्ट जेस्टेशन प्रोजेक्ट होते हैं, मतलब इसको बनाने में और इसकी कंप्लीशन में ज़्यादा समय नहीं लगता। जैसे फॉर एग्जांपल रोड्स हो गया, लोकल कम्युनिटी सेंटर हो गया, तो इसको बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता, ईजिली बन भी जाता है। और इसका हम लोग जानते हैं कि ये जो शॉर्ट जेस्टेशन प्रोजेक्ट है ये बहुत ही अच्छे तरीके से डायरेक्टली बेनिफिट करता है जो भी वहाँ के लोकल्स रह रहे होते हैं, ठीक है। तो इसका एक तरह से हम देख सकते हैं कि इमीडिएट और विजिबल रिजल्ट हमें तुरंत से पता मिल, मिल जाता है और इसीलिए इसको क्विक क्विक इंपैक्ट प्रोजेक्ट भी कहा जाता है, क्योंकि इसका इंपैक्ट जो है बहुत बहुत ही इमीडिएट और क्विक होता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया। इसके अलावा हम यहाँ देख सकते हैं कि इंडिया जो है वो म्यांमार को हेल्प करेगा with the project of E I cards. तो हम लोग जानते हैं कि हमारी कंट्री में ऑलरेडी आधार प्रोजेक्ट जो है वो लाई करता है, तो इसी के लर्निंग को एक तरह से हम लोग शेयर करने वाले हैं म्यांमार के साथ। और यह जो ई आई कार्ड इनका जो प्रोजेक्ट है यह आधार प्रोजेक्ट पे एक तरह से मॉडल्ड होगा। तो यहाँ पे भी हम लोग म्यांमार की मदद करने वाले हैं। इसके अलावा आगे देख सकते हैं यहाँ पे कि दोनों साइड जो है वो एक तरह से लॉन्च करेंगे इंडिया का रुपे कार्ड, और यह म्यांमार में लॉन्च होने वाला है। तो हम लोग जानते हैं कि रुपे कार्ड जो है वो इंडिया के द्वारा ही बनाया गया हुआ है और इसको एक तरह से इस्तेमाल हम लोग करते हैं, और ये एज अ कॉम्पिटिटर है वीज़ा और मास्टर कार्ड जो हम लोग जानते हैं कंपनीज है। तो यहाँ पे वही है कि रुपे कार्ड सर्विसेज सिर्फ ऐसा नहीं है कि म्यांमार में ही लॉन्च हुआ है, इसके अलावा और भी बहुत सारी कंट्रीज हैं जहाँ पे इसको ऑलरेडी लॉन्च कर दिया गया है। तो जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल बताया गया है कि UAE, Bahrain, Saudi Arabia, Singapore, Maldives और भूटान। तो हम लोग देख सकते हैं कि अपने आसपास के जो जो भी विसिनिटी में कंट्रीज हैं उनके साथ हम लोगों ने एक तरह से इसको जो रुपे कार्ड है इसको लॉन्च कर दिया हुआ है वहाँ पे, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ आ गई। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, तो दोनों साइडों ने डिसाइड किया है कि वो किस तरह से रखीन स्टेट डेवलपमेंट प्रोग्राम को वहाँ पे और भी ज़्यादा प्रोजेक्ट्स को एक तरह से बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे वही बताया गया to provide more projects to Rakhine state development programme. इस प्रोग्राम में और भी ज़्यादा प्रोजेक्ट्स को प्रोवाइड करेंगे और दोनों साइड मिलकर कोऑपरेट करके काम करेंगे। अब इसके अलावा बताया जा रहा है कि और भी जो भी पुराने प्रोजेक्ट्स हैं जो कि जिसके रिगार्डिंग नेगोशिएशंस और भी करना है, तो वो सारी जितने भी पेंडिंग ट्रीटीज़ हैं उस पर भी बातचीत होगी, ठीक है। अब कौन सी कौन सी पेंडिंग ट्रीटीज़ हैं तो देख सकते हैं म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस ट्रीटी और इसके अलावा एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी। तो इन दोनों चीज़ों से रिलेटेड भी बातचीत जो है वो चलेगी और नेगोशिएशन जो है वो दोनों चलेगा। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है कि early completion of the Paletwa Zorinpui road. तो अब पटेलवा जोरिनपुई रोड आखिर किस प्रोजेक्ट के अंदर में आता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं this is the final leg of Kaladan project. अब Kaladan Project से रिलेटेड मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो बना के दिया हुआ है Operation Sunrise के नाम से, ठीक है। तो Operation Sunrise अगर आप देखोगे तो आ, मतलब वो झटपट के सीरीज में है, तो उसका डिस्क्रिप्शन मैं आपको दे दूंगा। वहाँ पे Kaladan Project को मैंने बहुत ही डिटेल में एक तरह से मैप वगैरह दिखाकर डिस्कस किया हुआ है। मैप तो मैं आपको इसमें भी दिखा दूंगा, पर वही है कि आपको अगर इससे डिटेल्ड एक तरह से आपको आइडिया चाहिए कि Kaladan Project किस चीज़ से रिलेटेड है, तो आप लोग प्लीज़ उस उस डिस्क्रिप्शन में जो मैं आपको वीडियो दूंगा उसको आपको एक बार ज़रूर देख लेना, ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग उससे बन जाए।
अब यहाँ पे वही है कि पटेलवा जोरिनपुई रोड आप ध्यान में रखना कि ये Kaladan Project का पार्ट है और इसका अर्ली कंप्लीशन भी एक तरह से अभी प्रेजेंट जो विजिट हुआ है इसमें इसका एक तरह का आप टेक अवे मान सकते हो। तो ये पॉइंट आ गया। और आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, तो India Myanmar फ्रेंडशिप प्रोजेक्ट जो है इसके अंदर बताया गया है कि इंडिया ने 250 प्री फैब्रिकेटेड हाउसेस को जो कि रखीन स्टेट में है एक तरह से इन्होंने हैंड ओवर किया है म्यांमार को। और यहाँ किस लिए है, तो यह रिहेबिलिटेशन ऑफ जितने भी रिफ्यूजेस हैं उनके लिए है। रखीन स्टेट का हम लोग ऑलरेडी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में बना रहा है रोहिंग्या इशू को लेकर, और मेरे ख्याल से आप लोग सभी लोग अवगत होंगे इस पर्टिकुलर इशू से रिलेटेड, ठीक है। और अगर आप लोग नहीं होंगे तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, तो उससे रिलेटेड पाँच दस मिनट का एक बेसिक वीडियो बनाया जा सकता है ताकि आपको आइडिया लग जाए, ठीक है। वैसे आपको यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी मिल जाएंगे, पर अगर आपको खुद से हम लोगों के साइड से भी कुछ चाहिए तो हम लोग भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ तक ये जो India Myanmar फ्रेंडशिप प्रोजेक्ट है इसके अंतर्गत हम लोगों ने देख लिया कि किस तरह से रिहेबिलिटेशन ऑफ रिफ्यूजीज के लिए प्री फैब्रिकेटेड हाउसेस को प्रोवाइड किया गया है। इसके अलावा यहाँ पे डिफेंस कॉपरेशन भी थोड़ा बहुत हुआ है म्यांमार के साथ में, तो उसको देख सकते हैं यहाँ पे कि 2017 में क्या हुआ था कि म्यांमार ने इंडिया का first locally produced anti submarine torpedo खरीदा था जिसका नाम था ताल सेन्या, ठीक है। तो ताल सेन्या नाम था, अब इसको ध्यान में रख सकते हैं, 2017 में यह खरीदा था। अब 2019 में म्यांमार ने क्या अक्वायर किया है, तो diesel electric kilo class submarine को अक्वायर किया है जिसका नाम है I N S Sindhuvir, ठीक है। तो ये बिल्कुल ध्यान में रखिएगा क्योंकि एकदम रिसेंट का यह न्यूज़ है और चूंकि हम लोगों ने डिफेंस कॉपरेशन और किया है और एक तरह से हमने डिफेंस का एक्सपोर्ट किया है एक इक्विपमेंट का, तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है, ठीक है। तो क्या था वो diesel electric kilo class submarine जिसका नाम था I N S Sindhuvir, तो इसको ध्यान में रखेंगे। तो अब हम, हम लोग आगे बढ़ते हैं, यहाँ तक हमारा जो India Myanmar का जो रिलेशनशिप है ये खत्म हो गया। अब इसके आगे हम लोगों के पास जो रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है, जैसे एग्जाम्पल यहाँ पे देख सकते हैं फ्री मूवमेंट रेजिम, तो इसको एक बार ही हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्री मूवमेंट रिजीम को स्टार्ट करने के पहले मैं एक बार आपको मैप दिखा देता हूँ Kaladan Project जो है उससे रिलेटेड। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यह कोलकाता के पोर्ट से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ पे आप देख सकते हैं यह जो प्रोजेक्ट है यह सी रूट के थ्रू आके यहाँ पे सितवे पोर्ट से एक तरह से रिलेट हो रहा है। इसके बाद यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं रिवर कालादान है, तो जिसके थ्रू यहाँ पे जाया जाएगा और फिर अंदर की तरफ जाके यहाँ पे पटेलवा पहुँच गए हम लोग, ठीक है। यहाँ पे पलेटवा पहुँच गए। पलेटवा वाला ही हम लोगों ने देखा था कि पलेटवा जुरीनपुई रोड जो है वो एक तरह से बनाने की बात कही गई है, उसका जो ये एक तरह से Kaladan Project का लास्ट ले गए। और यहाँ से क्या हो रहा है, तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पे ये, ये एक तरह से कलेतवा जाएगा, कलेतवा से फिर होते हुए यहाँ पे इंडिया आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडो म्यांमार बॉर्डर है। तो जैसे ही यहाँ पे यह पहुंच जाएगा, ये एक तरह का हाईवे है, ठीक है, ये लाल रंग का आप देख रहे हैं ये हाईवे है। अब यहाँ पे हाईवे जैसे ही पहुंचेगा तो फिर इसके बाद हम लोग देख सकते हैं यहाँ से कनेक्टिविटी ऑब्वियसली इंडिया में पहुंच गई और ये देख रहे हैं एन एच फिफ्टी फोर लाई कर रहा है, जहाँ पे जैसे यहाँ पे एन एच फिफ्टी फोर में पहुंचेगा तो इसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि जो हमारा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है वो ईजिली एक्सेसिबल हो गया। क्योंकि अगर आप देखेंगे कोलकाता से अगर हमें एक्सेसिबल कर, होना पड़ेगा यहाँ पे जाने के लिए, मतलब अपने अपने ही नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जाने पर लेके जाने के लिए, जैसे त्रिपुरा हो गया या फिर मिजोरम हो गया, तो इसके लिए हमें बांग्लादेश के थ्रू होना होके जाना पड़ेगा, जो कि पॉसिबल नहीं है, ऑब्वियसली दूसरी कंट्री है। तो इसके अलावा क्या ऑप्शन बचता है, तो असम हो गया, फिर वो लंबा चौड़ा घूम घाम के आना एक ऑप्शन है हमारे पास, तो वो भी ऑप्शन मतलब वो उतना ज़्यादा फिजिबल ऑप्शन नहीं है। तो उस केस में हम देख सकते हैं कि यह एक बहुत ही अच्छा खासा ऑप्शन है कि आप आराम से सी रूट से आ जाइए, सी रूट से आप सितवे पोर्ट पहुंचिए, म्यांमार के कॉन्ट्रीब्यूशन के हेल्प से, रिवर को, रिवर कालादान को फॉलो करते हुए आप ऊपर की तरफ पहुंचिए अपने मतलब कंट्री में। यहाँ पे आप देख सकते हैं हाईवे के थ्रू भी पहुँच गए और रेलवे रेलवे ट्रांसपोर्ट भी यहाँ पे बनाने की बात कही गई थी। तो जैसे ही आप यहाँ पे पहुँचेंगे और यहाँ जैसे ही आप एन एच फिफ्टी फोर पहुँच जाएंगे अपनी कंट्री में, फिर यहाँ से आप इजीली नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जो भी सामान पहुँचाना है वहाँ पहुँचा सकते हैं। तो ये यही है Kaladan Project और इसको मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन करके पहले भी बताया हुआ है। तो अब आते हैं एक बार फ्री मूवमेंट रिजीम को देख लेते हैं। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या होता है, तो होता क्या है कि मतलब दोनों, जैसे फॉर एग्जांपल दो कंट्रीज अगर हुई और उनका एक तरह, एक तरह से बॉर्डर जो है वो शेयर करते हैं, तो उस केस में वहाँ उस एरियाज में बहुत सारे ट्राइबल भी रह रहे होते हैं। तो यहाँ पे यह जो फ्री मूवमेंट रिजीम है इन्हीं ट्राइबल्स के लिए होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यह जो फ्री मूवमेंट रिजीम है एक तरह से फैसिलिटेट करता है कि जो भी ट्राइबल पीपल जो एक तरह से बॉर्डर के अलॉन्ग रह रहे होंगे इंडिया और म्यांमार के, तो यहाँ पे उन्हीं का फ्री मूवमेंट को एक तरह से सपोर्ट करने का और फैसिलिटेट करने का काम करता है। और यही एक मैकेनिज्म है दोनों इंडिया और म्यांमार के बीच में। अब यहाँ पे देख सकते हैं फ्री मूवमेंट रिजीम जो है क्या अलाउ करता है, तो यह अलाउ करता है जो भी ट्राइब्स रहते हैं अलॉन्ग अलॉन्ग the border उनको 16 kilometre across the boundary without visa restrictions एक तरह से अलाउ किया जाता है। तो ये एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, विदाउट वीजा रिस्ट्रिक्शन एक तरह से सोलह किलोमीटर बॉर्डर के दोनों तरफ जा सकते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया। और ऑब्वियसली मान लीजिए कोई म्यांमार में रह रहा है तो वो तो अपना जा ही सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, पर वो इंडिया में सिक्सटीन किलोमीटर तक जा सकता है। और वही अगर कोई इंडियन ट्राइबल है तो वो अगर उनको म्यांमार के अंदर जाना है तो सोलह किलोमीटर तक जा सकता है। इसके अलावा आप देख सकते हैं India Myanmar have signed land border crossing agreement, जिसको आप देख सकते हैं दो हज़ार अठारह मई ग्यारह को साइन किया गया था। और इसमें एक तरह से इन्होंने क्या किया था, यहाँ पे इन्होंने एक रेगुलेशन और हार्मोनाइजेशन का फैसिलिटेशन किया था, जिसके बेसिस पे जो भी already existing free movement rights है पीपल का, उसको एक तरह से और भी ज़्यादा सपोर्ट मिल पाए और स्ट्रेंथन किया जा सके। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है लैंड बॉर्डर क्रॉसिंग एग्रीमेंट दो हज़ार अठारह का। अब आगे यहाँ पे देखते हैं कि यह जो मतलब हम लोग देख सकते हैं फ्री मूवमेंट रेजिम है, इससे फ़ायदा क्या होता है। तो फ़ायदा ये होता है कि जो मूवमेंट ऑफ पीपल है on the basis of valid passports and visa एक तरह से यह एनहांस हो जाता है। और इसके अलावा यह जो मूवमेंट है इससे यह भी बेनिफिट मिलता है कि इकोनॉमिक और सोशल इंटरेक्शन जो है दोनों कंट्रीज़ के बीच में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे चूंकि म्यांमार हमारा एक तरह का हॉस्टाइल कंट्री नहीं है, हमारी एनिमी कंट्री नहीं है, तो इस तरह से फ्री मूवमेंट रेजिम जो है काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करता है इकोनॉमिक और सोशल इंटरेक्शन में भी और इंटीग्रेशन में भी। इकोनॉमिक कैसे, तो जो लोग अगर वहाँ के ट्राइबल हैं कुछ सामान अगर बेचना चाहते हैं तो वो इंडिया में आकर बेच सकते हैं। और इसी तरह सोशल इंटरेक्शन भी ऑब्वियसली हो सकता है क्योंकि फैमिली का रिलेशनशिप भी बनता है। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है फ्री मूवमेंट रिजीम के बारे में। और इससे रिलेटेड एक आर्टिकल भी आया था हाल फिलहाल में ही एडिटोरियल में, तो जो हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। इसके बाद हम लोग जानते हैं कि हम लोग नेबरहुड के बारे में बात कर रहे हैं इंडिया का, तो यहाँ पे चाइना का जिक्र तो ज़रूर बनता है। तो सबसे पहली चीज़ आप देख सकते हैं रिलेटेड न्यूज़ में क्या है, तो चाइना म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर। ठीक है, तो ये भी एक आ गया। जिस तरह से चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर हम लोगों ने देखा था, तो उसी तरह से यहाँ पे चाइना म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर भी है। अब इसको देख सकते हैं कि यह एक तरह का प्रपोज्ड इकोनॉमिक कॉरिडोर है और यह एक तरह से क्या कर रहा है, तो यह एक तरह का मतलब चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है उसी के अंतर्गत ये आ जाता है। ठीक है, प्रपोज्ड इकोनॉमिक कॉरिडोर। अब इससे होगा क्या कि म्यांमार और चाइना के बीच में कनेक्टिविटी बेटर होगी। इसमें आप देख सकते हैं इस कॉरिडोर में सेंट्रल रोड और रेलवे ट्रांसपोर्ट दोनों होगा, दोनों के इंफ्रास्ट्रक्चर होंगे। और यह कहाँ से कहाँ तक होगा, तो सदर्न चाइना का जो यूनान प्रोविंस है वहाँ से स्टार्ट होगा और यह म्यूज से होते हुए मंडले तक जाएगा। और इसके बाद आप देख सकते हैं कि क्यूब क्यू तक जाएगा, जो कि रखीन स्टेट का है, म्यांमार में, ठीक है। तो ये एक प्लेस है जो कि रखीन स्टेट के अंदर में है, म्यांमार में। तो इसको मैं मैप पे आपको दिखाऊंगा। अब ये एक तरह का कनेक्टिविटी हम देख सकते हैं, रेल रोड कनेक्टिविटी है, रेल रोड ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर। अब इसका फ़ायदा क्या होने वाला है, तो इससे होगा क्या कि चाइना को एक तरह का अनदर एक्सेस मिल पाएगा इंडियन ओशन तक पहुंचने का, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। हम लोग जानते हैं कि चाइना का जो एक्सेस है वो इंडियन ओशन का डायरेक्टली नहीं है, पर ऑब्वियसली इन सारे तरीकों से और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू वो इंडियन ओशन के तरफ आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। तो ये रहा मैप, आप देख सकते हैं मैप में चाइना म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर। और ये कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो यूनान के क्यूमिंग प्रोविंस से आप देख रहे हैं यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। यहाँ से होते हुए यह सीधा जाएगा मंडले तक, और मंडले से होते हुए फिर यहाँ पे क्यूपक्यू तक चला जाएगा, ठीक है। इसके अलावा यांगोन तक भी जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको जरूर ध्यान में रखिएगा। और ये रोड और रेल इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो मेरे ख्याल से मैप पे भी आपको आइडिया लग चुका होगा। और यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि ये इंडियन ओशन वाला एरिया आ गया, तो यहाँ पे चाइना जो है इसी तरह से एक तरह से एक्सेसिबिलिटी बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, किसी तरह से वो इंडियन ओशन में अपना प्रभुत्व जो है वो बढ़ा पाए। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं तक रिस्ट्रिक्ट करेंगे। हम लोगों ने इसमें India Maldives और India Myanmar को देख लिया, और अगले वीडियो में हम लोग सार्क और जो एक्स्ट्रा बचता है बिम्स्टेक, उन दोनों को देखकर फिर हमारा इंडिया और इंडिया नेबर इंडिया का नेबरहुड जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसके बाद हम लोग नेक्स्ट आगे के टॉपिक को डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को रैपअप करते हैं, और रैपअप करने के पहले मैं आपको एक क्वेश्चन दे देता हूँ। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। तो हमारा क्वेश्चन होगा कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. पहला स्टेटमेंट है India and Maldives have signed MOUs for establishment of Addu tourism zone in Addu atoll which is the northern most atoll of Maldives. तो ये आपको मैंने ऑलरेडी मैप दिखाया हुआ है, तो उसके बेसिस पे ये पहला स्टेटमेंट है। और दूसरा स्टेटमेंट है India and Myanmar have signed land border crossing agreement on May 11 2018 which will facilitate regulation of existing free movement of rights of people. तो इन दोनों स्टेटमेंट के बेसिस पे आपको यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन को चुनना है और कमेंट सेक्शन में आपको इसका आंसर देना है। तो चलिए इस वीडियो को हम लोग अब रैप अप करते हैं। तो इस वीडियो में हम लोगों ने दो टॉपिक को देख लिया, मतलब दो कंट्रीज़ के साथ का जो रिलेशनशिप है उसको देख लिया, India Myanmar और India Maldives. अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सार्क से स्टार्ट करेंगे और उसमें हमारा जो इंडिया और इंडिया के नेबरहुड है उसको हम लोग ने हम लोग पूरी तरीके से निपटा लेंगे। फिर उसके बाद हम लोग आगे के जो टॉपिक्स रहेगा उसको डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे। तो चलिए अब इस वीडियो को हम लोग रैपअप करते हैं और आपको जो Government Schemes का जो एक तरह से वीडियो है वो सुबह आपको चार पाँच बजे के आसपास मिल जाएगा, क्योंकि अभी मैं बनाने बैठूंगा उसको, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much for watching.